UPRVUNL JE vacancy 2021 में सबसे ज़्यादा वैकेंसी अब की बार मैकेनिकल वालों के लिए है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए अब की बार अठहत्तर सीट है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए उनहत्तर सीट है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंट्रोल इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए उनतालीस है और कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए दस है। फ्रेंड्स, अब की बार मैकेनिकल स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा अवसर है। इतनी अच्छी खासी वैकेंसी कभी भी नहीं आती है और ख़ासकर मैकेनिकल वालों के लिए बहुत ज़्यादा बहुत कम वैकेंसी आती है, हर बार कम वैकेंसी आती है, लेकिन इस बार सबसे अच्छी वैकेंसी आई है वो भी UPRVUNL JE में। तो आइए बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, प्रीवियस ईयर इसकी कट ऑफ कितनी रही है और Syllabus क्या है, इसके Job profile क्या है, Sallary कितनी मिलती है, इन सभी डाउट को आज हम इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। प्रीवियस ईयर की वैकेंसी में अगर अब की बार देखा जाए, अब की बार की वैकेंसी से कंपैरिजन किया जाए तो इस बार नंबर ऑफ वैकेंसीज भी ज़्यादा हैं। आपको बता दें कि पिछली वैकेंसी में जो थी उसमें इलेक्ट्रिकल की मात्र चौबीस सीट थी और अब की बार इलेक्ट्रिकल की जो सीट है वो है उनहत्तर। मैकेनिकल की सीट थी पिछली बार बारह सीट थी, लेकिन इस बार अठहत्तर सीट है। इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन की सीट अगर देखी जाए तो पिछली बार आठ थी, लेकिन इस बार उनतालीस है। पिछली बार सिविल के लिए एक वैकेंसी थी, बट इस बार सिविल के लिए अब की बार वैकेंसी नहीं है, उसकी जगह पर कंप्यूटर इंजीनियरिंग की वैकेंसी आई हुई है। अब इसकी कट ऑफ की बात करें तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की कट ऑफ देखी जाए तो यूआर के लिए कट ऑफ बनी थी हमारी एक सौ सैंतालीस दशमलव पाँच जीरो, ओबीसी के लिए हमारी कट ऑफ बनी थी एक सौ पैंतालीस दशमलव दो पाँच और एससी के लिए हमारी कट ऑफ बनी थी एक सौ तैंतीस दशमलव दो पाँच। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में इसकी कट ऑफ देखी जाए प्रीवियस ईयर की तो यूआर के लिए इसकी कट ऑफ बनी थी एक सौ तिरसठ दशमलव पाँच जीरो, ओबीसी के लिए इसकी कट ऑफ बनी थी एक सौ बासठ दशमलव पाँच जीरो, एससी के लिए बनी थी एक सौ बावन दशमलव दो पाँच। फिर इसके बाद हम इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग की देखी देखें तो प्रीवियस ईयर की कट ऑफ जो बनी थी एक सौ चौंतीस दशमलव पाँच जीरो बनी थी यूआर की, ओबीसी की कट ऑफ एक सौ चौबीस दशमलव दो पाँच बनी थी और एससी के लिए एक सौ पच्चीस दशमलव पाँच जीरो कट ऑफ बनी थी। फिर इसके बाद सिविल इंजीनियरिंग की देखी जाए, क्योंकि अब की बार सिविल इंजीनियरिंग की वैकेंसी तो UPRVUNL JE में नहीं है, उसके जगह पे कंप्यूटर साइंस की वैकेंसी आई हुई है। तो सिविल इंजीनियरिंग की कट ऑफ देखी जाए तो यूआर के लिए एक सौ तेईस दशमलव दो पाँच कट ऑफ गई थी और ओबीसी के लिए देखी जाए तो एक सौ इक्कीस दशमलव पाँच जीरो कट ऑफ गई थी और फिर इसके बाद एससी की देखी जाए तो एक सौ नौ दशमलव पाँच जीरो कट ऑफ गई थी। सभी स्टूडेंट्स के मन में एक डाउट ज़रूर आता है कि क्या इस बार भी इतनी कट ऑफ जाएगी या इससे कम रहने वाली है। आपको बता दें कि पिछली बार तो वैकेंसी भी कम थी, लेकिन उस समय कंपटीशन भी कम था। सभी जेई एग्ज़ाम टाइम पर हो रहे थे, एग्ज़ाम ज़्यादातर पोस्टपोन नहीं होते थे, अपने टाइम पर रेगुलर एग्ज़ाम हो रहे थे। तो उस समय बच्चों को जॉब मिल जॉब भी मिल रही थी और कंपटीशन लेवल भी थोड़ा कम था। लेकिन इस बार जेई के कई एग्ज़ाम अभी भी नहीं हुए हैं, कई एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गए हैं और कंपटीशन भी हाई हो गया है, इसीलिए कट ऑफ में कोई खास डिफरेंसेस नहीं होने वाले हैं। कट ऑफ जितनी जाएगी उतनी तो बाद की बात है, लेकिन अपना बेहतर करिए, ये बात मायने रखती है। कट ऑफ तो जितनी जानी है उतनी जाएगी, हम और आप उसे डिसाइड नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि कई स्टूडेंट्स को यह डाउट है कि अपीयरिंग वाले स्टूडेंट्स क्या इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है। तो आपको बता दें कि जो अपीयरिंग स्टूडेंट हैं इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है, ओनली पास आउट स्टूडेंट ही एलिजिबल हैं। इसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स को यह भी डाउट है क्या बीटेक वाले स्टूडेंट भी इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है। तो आपको बता दें कि बीटेक वाले स्टूडेंट भी इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है, only three year diploma pass out students ही एलिजिबल है। Syllabus की बात की जाए तो सभी ब्रांच के लिए UPRVUNL JE में सभी ब्रांचों के लिए Syllabus सेम ही है। पेपर हमारा इसका UPRVUNL JE का दो पार्ट में रहेगा। पहला तो हमारा टेक्निकल पार्ट रहेगा और दूसरा हमारा नॉन टेक पार्ट रहेगा। टेक्निकल पार्ट में तो हमारी mechanical, electrical and electronics engineering की सभी ब्रांच से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे और सेकेंड में हमारा नॉन टेक रहेगा। फर्स्ट पार्ट में हमारा डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे जो टेक्निकल के रहेंगे और सेकंड में हमारा पचास क्वेश्चन रहेगा जिसमें हमारा जनरल नॉलेज, रीजनिंग और हिंदी रहेगा। ये इसका Syllabus सेम एकदम मैच करता है UPPCL JE से, लेकिन उसमें टेक्निकल कम रहता है और इसमें टेक्निकल ज़्यादा हैं। बाकी पचास उसमें भी नॉन टेक होते हैं और पचास इसमें भी नॉन टेक होते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस इसमें दो सौ रहेंगे। एग्जाम पेपर इसके तो ऑनलाइन ही होंगे। टोटल टाइम तीन घंटे का रहेगा और ईच रॉन्ग आंसर के लिए पॉइंट टू फाइव जो है निगेटिव मार्किंग भी रहेगी। मिनिमम क्वालिफाइड मार्क जो है ओबीसी और एससी के लिए ट्वेंटी एट परसेंट अनिवार्य है। अगर इससे नीचे नहीं है तो आप एग्जाम में पास ही नहीं होंगे। कट ऑफ की बात तो बहुत दूर है। जनरल के लिए हमारे तैंतीस परसेंट लाना अनिवार्य है। और फिर इसके बाद इसकी सैलरी की बात की जाए तो सैलरी इसकी जो है चौवालीस हज़ार स्टार्टिंग वेतन जो होता है चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ इसकी सैलरी है। और फिर इसके बाद Job profile की बात करें तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के जितने स्टूडेंट होते हैं उनकी जो है जॉब जो है उनका कार्य जो होता है अल्टरनेटर हो गए, इन सब इलेक्ट्रिकल से जितने रिलेटेड जितने इंस्ट्रूमेंट हैं उनको देख रेख करना रहता है। और बाकी का, कार्यों के लिए तो वर्कर लगे रहते हैं, इन्हें कोई कार्य करना नहीं रहता है, बस सजेशन और सुझाव देना रहता है कि कौन सा काम कैसे हो रहा है, क्या करना है। और बाकी मैकेनिकल वाले स्टूडेंट के लिए जो हमारी टरबाइन है इन सब की देख रेख करनी रहती है। बाकी इन सब कामों के लिए टरबाइन को इधर उधर ले जाना है, चलाना है, चालू करना, ये सब वर्कर लगे रहते हैं, इन सब वर्करों का काम रहता है। बाकी जेई का जो होता है उनको गाइडलाइन देना, उन्हें सजेशन देना, सुझाव देना कैसे क्या काम करना है, यही सब होता है। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और सबसे लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। Thanks for watching the video.